Assalam walekum. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी tomato की chutney बनाने की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। ये रेसिपी बहुत ही इजीली बन जाती है और बहुत ही कम ingredients लगते हैं इसमें। Tamara ki chutney बनाने के लिए सबसे पहले आपको 250 ग्राम टमाटर ले लेने हैं। यहाँ पे मैंने छोटे टमाटर यूज़ किए हैं, आप चाहे तो बड़े टमाटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब आप इसे चॉप कर लें, रफली आपको इसे चॉप कर लेना है, किसी भी साइज़ में आप इसे चॉप कर सकते हैं। अब मैं आपको एक खड़े मसाले बताऊंगी, आपको इसे असेंबल कर लेना है। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ सरसों के दाने एक चुटकी, मेथी के दाने एक चुटकी, सौंफ एक चुटकी, अजवाइन एक चुटकी, कलौंजी एक चुटकी। ये मसाले हम इसे oil में फ्राई करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैन में oil ले लिया है दो चम्मच। oil जब अच्छे से गर्म हो जाएंगे तब जो हमने मसाले तैयार किए थे खड़े मसाले उसे ऐड कर देंगे। अब हम इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक सूखी लाल मिर्च, इसे आप बीच से तोड़ के ऐड करें। ऐड करने के बाद आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेना है ताकि ये oil में अच्छे से फ्राई हो जाए। दो से तीन मिनट तक जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। आपको सारे कटे हुए टमाटर इसमें ऐड कर देने हैं और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक मैं यहाँ पे एक चौथाई चम्मच ऐड कर रही हूँ। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे orange food colour एक चुटकी। अगर आपके पास रेड फूड कलर हो तो आप वो ऐड कर लें। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और इसे स्लो फ्लेम पे 10 मिनट तक कुक कर लेंगे ताकि जो हमारा टमाटर है वो सॉफ्ट हो जाए। 10 मिनट हो चुका है और जो हमारे टमाटर है वो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब आप चम्मच की मदद से अच्छे से इसे मिक्स कर लें और थोड़ा इसे प्रेस कर लें। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 150 ग्राम चीनी। चीनी ऐड करने के बाद आप इसे मिक्स करें और इसे 5 मिनट के लिए कुक कर लें स्लो फ्लेम पे। 5 मिनट तक कुक करने के बाद आपको गैस का फ्लेम हाई पे कर लेना है और इसके पानी को हल्का सुखा लेना है। अगर आपको ड्राई chutney रखनी है तो आप इसका पानी पूरा सुखा सकते हैं या फिर आप इसे इस तरह से भी enjoy कर सकते हैं। ये हमारी chutney बनके तैयार है। अब आप इसे पुदीना के पत्तों के साथ गार्निश करें और सर्व करें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।